दोस्तों, बीजेपी सरकार में लगातार कहीं हिंदू संगठन के लोग मस्जिद पर कब्जा कर लेते हैं तो कहीं कब्रिस्तान पर कब्जा कर लेते हैं और मुस्लिम समुदाय के लोगों के खिलाफ नफरत फैलाने का काम करते हैं। अब फिर से ऐसा ही एक मामला सामने आया है जिसमें हिंदू संगठन के लोगों ने मुस्लिम व्यक्तियों की जमीनों पर कब्जा करके उसमें अपने धार्मिक चिन्ह लगा दिया, जिससे मुस्लिम समुदाय के लोगों की धार्मिक भावनाएं आहत हो गई हैं। लेकिन अभी तक उन पर कार्रवाई हुई है या नहीं, इसके पुख्ता सबूत सामने नहीं आए। आइए आपको बताते हैं क्या है पूरा मामला। नमस्कार, मैं ज्योति। पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, punjab के ludhiana में punjab वक्फ बोर्ड की जमीन पर अवैध कब्जा करने की घटना बढ़ती जा रही है। ताजा मामला ludhiana के मोती नगर थाना क्षेत्र के जमालपुर चौक का है। इस मामले की जानकारी देते हुए punjab वक्फ बोर्ड के स्टेट ऑफिसर मोहम्मद आयुब ने बताया कि कुछ लोग वक्फ बोर्ड की जमीन पर अवैध तरीके से कब्जा कर रहे हैं। इस मामले में पुलिस प्रशासन को लगातार लेटर लिखकर आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की जा रही है, लेकिन अब तक किसी प्रकार की कोई कार्रवाई नहीं हुई है। दरअसल पुलिस सियासी दबाव में कार्रवाई नहीं कर रही है, जबकि दरखास्त में वक्फ बोर्ड के मालकियत का पूरा कागजात लगाया गया है। ऐसा लगता है जैसे मोती नगर थाना और पुलिस अवैध कब्जा करवा रही है। इतना ही नहीं, जो लोग जमीन पर कब्जा कर रहे हैं वो वक्फ बोर्ड को कर्मचारियों को धमकी भी दे रहे हैं। धमकी देते हुए कहा कि अगर कब्जे वाली जगह पर बोर्ड के कर्मचारियों ने दौरा किया या फिर डिजाइनों में हस्तक्षेप करने की कोशिश की तो उन्हें नौकरी से हटवा दिया जाएगा। दरअसल इस बार वक्फ बोर्ड की तीसरी बार पुलिस आयुक्त से शिकायत की है और उन लोगों के नाम भी दर्ज कराए हैं जो अवैध तरीके से जमीन को कब्जा कर रहे हैं। मोहम्मद आयुब ने जिसके खिलाफ अवैध कब्जे के आरोप में शिकायत दर्ज कराई गई है, शिकायतकर्ताओं को आरोपियों की इस हरकत पर पता चला तो उन्होंने punjab वक्फ बोर्ड की संपत्ति पर अवैध रूप से कब्जा करने एक दीवार खड़ी कर दी है और उस पर धार्मिक चिन्ह भी बना दिए गए हैं। दोस्तों, ये जानकर हैरानी हुई, ऐसा करना मुस्लिम समुदाय की धार्मिक भावनाओं को आहत पहुंचाना है, क्योंकि जहां कब्जा किया गया है वह एक कब्रिस्तान की जगह है। इस तरह किसी भी धर्म के लोगों को यह हक नहीं होता है वह किसी के धार्मिक चीजों पर कब्जा कर ले। वहीं punjab वक्फ बोर्ड के अधिकारियों ने तस्वीर भी ली थी, जिसमें साफ है कि आरोपियों की मंशा खराब है। आरोपियों ने अपने अवैध कृत्य में मुस्लिम समुदाय की धार्मिक भावनाओं को आहत किया है। punjab वक्फ बोर्ड की तरफ से यह तीसरी शिकायत की गई है, जिसमें उन्हें उम्मीद है कि न्याय मिलेगा, लेकिन अभी तक उनको न्याय नहीं मिला है। इस तरह से मुस्लिम समुदाय के धार्मिक आस्थाओं से खिलवाड़ नहीं होना चाहिए। वक्फ बोर्ड के आरटीआई के मध्य में भी जमीन की जांच कराई गई है और उस रिपोर्ट में भी यह साबित हुआ है कि कुछ लोगों ने जबरन जमीन पर कब्जा कर लिया है, लेकिन यहाँ पर भी सरकार कोई भी कड़े कदम नहीं उठा रही है। बहरहाल दोस्तों, इस खबर पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी ही खबर को लेकर, तब तक के लिए नमस्कार।